प्लीज़ रुक जाओ।
जो आपके इस बच्चे को कष्ट पहुंचा रहा है। हे ईश्वर मानव जाति, मैं इस औरत को जानता हूँ, उसे बेहोश करना होगा।
डॉक्टर प्लीज़।
जल्दी।
तो हेलो दोस्तों, welcome to horrorland. तो आज जो मूवी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ उस मूवी का नाम है thedevilinside. ये एक found footage type horror movie है, जिसका मतलब ये होता है कि इस मूवी को इस तरीके से बनाया गया है कि ये एक रियल डॉक्यूमेंट्री स्टाइल मूवी है, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा डरावनी मूवी लगती है। तो I hope कि आपको इस मूवी में मज़ा आने वाला है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो मूवी की कहानी शुरू होती है एक लाइन से, जिस पर लिखा हुआ था कि रोमन कैथोलिक एक्सोर्सिज्म में जो कुछ रिकॉर्ड हुआ था उससे वेटिकन सिटी का कुछ भी लेना देना नहीं है। ये टाइम था अक्टूबर 30, 1989 america का। उस रात पुलिस को इमरजेंसी नंबर पर मारिया नाम की एक लड़की का कॉल आता है,
तीन लोग मर चुके हैं।
क्या आपने कहा मर चुके हैं?
जो उन्हें बताती है कि उसने तीन लोगों को मार डाला है। ये बात सुनते ही पुलिस मारिया के घर पर जाती है और उसे अरेस्ट कर लेती है। पुलिस जब घर को देखती है तो घर का पूरा सामान ही बिखरा हुआ था। घर में तीन लोगों की डेड बॉडी और उनको मारने वाले हथियार पड़े हुए थे और उन मरने वालों में से कैथोलिक चर्च के दो फादर और एक नन थे। रूम के बेसमेंट में एक चेयर थी जिस पर शायद मारिया को बांधा गया था। वो देखकर ही ऐसा लग रहा था कि बेसमेंट में मारिया का एग्जॉर्सिज्म हो रहा होगा। जब पुलिस क्राइम सीन को रिकॉर्ड कर रही थी तो उन्हें अजीब अजीब आवाज़ें सुनाई देती है और अचानक कोई चीज़ उनके कैमरा के सामने आती है और ये सीन ब्लैकआउट हो जाता है। अब ये केस जल्दी ही सभी न्यूज़ चैनल पर दिखाया जाता है और पुलिस अब केस की छानबीन कर रही थी। फिर उसके बाद में कहानी कुछ सालों के बाद से शुरू होती है, जहां पर हम मारिया की बेटी इसाबेला को देख पाते हैं। इसाबेला यहाँ पर जानना चाहती थी कि उसकी माँ के साथ में क्या हुआ था कि उसने तीन लोगों का मर्डर कर दिया, क्योंकि इसाबेला के मुताबिक उसकी माँ बहुत ही इनोसेंट हुआ करती थी। इसाबेला एक वीडियो रिकॉर्डिंग करके अपने चाइल्डहुड की फोटो और वीडियो दिखा रही थी और अपनी माँ के बारे में बता रही थी। जब इसाबेला छः साल की थी तभी उसकी माँ धीरे धीरे बदलने लगी थी और अजीब अजीब बिहेव कर रही थी और इसाबेला अब अपनी माँ की कहानी के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहती थी। साथ ही वो उस दिन क्या हुआ था उस बात का सच पता लगाना चाहती थी। ये डॉक्यूमेंट्री बनाने में इसाबेला को उसका फ्रेंड माइकल हेल्प भी करने वाला था। मारिया के केस में डॉक्टर जेफ का कहना था कि मारिया को कोई बीमारी होगी जिसमें कोई पर्सन लोगों के ऊपर हमला कर देता है। तो वहीं पर फादर क्रिस्टोफर का ऐसा कहना था कि ये कोई बीमारी नहीं बल्कि सच कुछ और ही है। उस समय कोर्ट ने इन मर्डर को लेकर मारिया को एक मेंटल पेशेंट बताया और उसे लाइफ टाइम के लिए रोम के एक मेंटल हॉस्पिटल में भेज दिया। इजाबेला को उसकी माँ के बारे में उसके फादर ने बताया था और उसके फादर इजाबेला को उसकी माँ से दूर रखना चाहते थे।
लेकिन मारिया के बारे में बताने के सिर्फ तीन दिन बाद ही इजाबेला के फादर की भी मौत हो गई थी। फिर उसके बाद अपनी फिल्म को पूरा करने के लिए इजाबेला रोम निकल गई और सभी छोटी डिटेल को माइकल अपने कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इजाबेला ने उस चर्च में कॉल किया था जहाँ से वो दोनों फादर और नन उसकी माँ का एग्जोसिज्म करने के लिए गए थे। लेकिन चर्च के लोगों ने बताया कि एग्जोसिज्म की परमिशन उन लोगों ने नहीं दी थी और चर्च के लोग मारिया के बारे में उससे कुछ भी बातें नहीं करना चाहते थे। तो इसलिए इजाबेला नवंबर 26, 2009 में रोम चली जाती है और वहाँ पर जाकर वो स्कूल ऑफ एग्जोसिज्म में कुछ बातों का पता लगाने वाली थी। फिर स्कूल जाकर इजाबेला एक क्लास को ज्वाइन करती है जहाँ पर एक फादर स्टूडेंट को सिखा रहे थे कि किसी एग्जोसिज्म से विक्टिम के साथ साथ उस एग्जोसिज्म से जुड़े बाकी लोगों के ऊपर भी असर पड़ सकता है और एक पर्सन को कई बार बहुत सारी आत्माएं पजेस कर सकती है। ऐसे पोजेशन बहुत सारे थे और उनके पास में एग्जोसिस्ट बहुत ही कम थे, तो इसलिए स्टूडेंट को एग्जोसिस्ट के बारे में सिखाया जा रहा था। उन स्टूडेंट को एक पजेस्ड लड़के की वीडियो दिखाई जाती है जिस पर स्टूडेंट आपस में डिस्कस कर रहे थे। कुछ स्टूडेंट तो भूत डेमन को मानते ही नहीं थे और उनके मुताबिक ये बस एक मेंटल बीमारी होगी। फिर क्लास खत्म होने के बाद में इजाबेला कुछ स्टूडेंट के साथ में रेस्टोरेंट पर जाती है जहां पर वो डेविड, बेन, रॉबर्ट और क्रिस्टोफर से बातें करती है। उनसे इजाबेला को पता चलता है कि एग्जोसिज्म की उनको बस क्लास दी जाती है, यहाँ पर उन्हें रियल एग्जोसिज्म नहीं दिखाया जाता है। लेकिन यहाँ पर बेन नाम के एक फादर का एग्जोसिज्म होते हुए देखा था और इजाबेला उनको उसकी माँ मारिया के बारे में भी बताती है। फिर इसके बाद में बेन और डेविड इजाबेला को एक रियल एग्जोसिज्म देखने का एडवाइस करते हैं क्योंकि इस क्लास से इजाबेला के किसी भी सवाल का जवाब उसे नहीं मिलेगा। अब दिसंबर 1, 2009 को हमें इजाबेला से पता चलता है कि रोम के उसी चर्च के लोगों ने उसके फादर को लेटर लिखा था कि वे लोग मारिया का ट्रीटमेंट करना चाहते हैं। और उसके बाद इजाबेला माइकल के साथ में सेंटिनो मेंटल हॉस्पिटल जाती है जहाँ पर उसकी माँ को रखा गया था। हॉस्पिटल में डॉक्टर एंटन इजाबेला को मारिया की वीडियोस दिखाते हैं और इन सात सालों में मारिया ने किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाया था, लेकिन कभी-कभी वो खुद को हार्म जरूर किया करती थी। लेकिन जब भी मारिया गॉड की किसी चीज़ को देखती थी तो वो लोगों के ऊपर हमला कर देती थी और डॉक्टर के मुताबिक मारिया किसी डेमन के पोजेशन में नहीं थी, बल्कि वो मेंटली डिस्टर्ब थी। इजाबेला जानना चाहती थी कि उसकी माँ को america से रोम क्यों लाया गया, लेकिन डॉक्टर के पास में इस बात का कोई भी जवाब नहीं था। फिर डॉक्टर इजाबेला को उसकी माँ से मिलाने के लिए ले जाते हैं, लेकिन मारिया के सामने गॉड का नाम लेने से इजाबेला को मना करते हैं। अब सालों के बाद मारिया अपनी बेटी इजाबेला से मिलकर उसे बिल्कुल भी नहीं पहचान पा रही थी और इजाबेला फिर मारिया को उनकी फैमिली की फोटो दिखाती है। तब मारिया इजाबेला को अपनी बॉडी पर चोटों के निशान दिखाती है और यहाँ पर हम देखते हैं कि मारिया के पास में भी उनकी फैमिली की फोटो थी, लेकिन वो सब कुछ भूल चुकी थी। अब अचानक मारिया इजाबेला से उसके अबॉर्शन के बारे में बात करती है, लेकिन इजाबेला ने किसी को भी अपने अबॉर्शन के बारे में नहीं बताया था, तो ये बात मारिया को कैसे पता चल गई और इस बात से इजाबेला बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड में थी।
तब मारिया जोर जोर से चिल्लाने लगती है, जिससे कि इजाबेला बहुत ही ज़्यादा डर चुकी थी। उस सही समय पर डॉक्टर वहां पर आकर मारिया को कंट्रोल करने लगते हैं। फिर हॉस्पिटल से निकलने के बाद में इजाबेला अपनी माँ की वीडियो फुटेज फादर डेविड और बेन को दिखाती है ताकि वे लोग उसकी कोई हेल्प कर सकें। सीन कट होता है और नेक्स्ट दिन इजाबेला डेविड के घर पर जाती है और वहां पर डेविड और बेन अपनी लाइफ के बारे में कई बातें बताते हैं। मारिया की वीडियो देखकर उन्हें पता चलता है कि मारिया अपनी बॉडी पर उल्टा क्रॉस बनाया करती है, जो कि डेमन का साइन होता है। बेन डेविड को इस बात से तो कंफर्म करता है कि मारिया एक डेमन के पोजीशन में थी, क्योंकि मारिया दूसरी लैंग्वेज में बोला करती थी, जो लैंग्वेज उसे पता भी नहीं थी। मारिया किसी भी चीज़ को उसकी जगह से हटा सकती थी उसको बिना टच किए, और मारिया किसी से भी बिना मिले उसकी लाइफ के बारे में सभी बातें जान पाती थी। जैसे मारिया को इजाबेला के अबॉर्शन के बारे में पता चल गया था, जबकि मारिया 20 सालों से अपनी बेटी से भी नहीं मिली थी। अब डेविड और बेन इजाबेला को कुछ लोगों के फोटो दिखाते हैं जो लोग डेमन से पजेस्ड हो चुके थे। चर्च ने उन लोगों के ऊपर एग्जोर्सिज्म करने से उन्हें मना कर दिया था, तो इसलिए डेविड और बेन दुनिया से छुपकर और चर्च की परमिशन के बिना उन लोगों का एग्जोर्सिज्म करते थे। दो लोगों को डेविड और बेन ने ठीक भी कर दिया था और अब दोनों रोज नाम की एक लड़की के ऊपर एग्जोर्सिज्म को परफॉर्म करने वाले थे। ये वही लड़की थी जिसकी पोजीशन की वीडियो क्लास में दिखाई जा रही थी, लेकिन चर्च मारिया का एग्जोर्सिज्म करने की उन्हें परमिशन नहीं देगा, क्योंकि मारिया की वजह से ही चर्च के तीन लोगों की जान चली गई थी। डेविड और बेन के मुताबिक अगर इसाबेला को मारिया की हेल्प करनी है तो उसे खुद ही एग्जोर्सिज्म करना सीखना होगा और उसके लिए इसाबेला को एक रियल एग्जोर्सिज्म होते हुए भी देखना होगा। तो इसीलिए 3 दिसंबर 2009 को इसाबेला, बेन और डेविड ये तीनों साथ में रोज का एग्जोर्सिज्म करने के लिए निकल जाते हैं। बेन कहता है कि उनको सबसे पता लगाना होगा कि कौन से डेमन ने उसे पोजेस करके रखा है, तभी वे लोग आगे का काम कर सकते हैं। अब फिर हम सभी लोगों को रोज के घर में देखते हैं और उसकी फैमिली ने उसे बेसमेंट में बंद करके रखा हुआ था। बेसमेंट में वे सभी देखते हैं कि रोज की हालत बहुत ही बुरी थी। डेमन ने उसकी बहुत सारी हड्डियां भी तोड़ दी थी। बेन और डेविड रोज को बेड से बांधकर अपना एक्सोर्सिज्म शुरू करते हैं और धीरे धीरे रोज हाइपर होना शुरू हो जाती है। यहाँ पर एक अजीब सी बात यह भी होती है कि रोज इजाबेला को उसके नाम से बुलाती है, जबकि दोनों एक दूसरे से पहली बार मिले थे। रोज के अंदर का डेमन इजाबेला के पास में जाना चाहता था और बेन और डेविड अपना एक्सोर्सिज्म नहीं रोकते हैं, जिस वजह से डेमन रोज को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ दे रहा था। तब अचानक रोज के प्राइवेट पार्ट से खून निकलने लगता है और उसकी बॉडी हवा में फ्लोट करने लगती है। अचानक से रोज के दोनों हाथ खुल जाते हैं और वो डेविड के ऊपर हमला करती है। तभी वहाँ की सभी लाइट भी ऑफ हो जाती है और जब तक लाइट वापस नहीं आती है रोज पूरी तरीके से रस्सियों से आज़ाद हो चुकी थी और वो इधर उधर भागने लगी थी।
किसी तरह डेविड और बेन रोज को पकड़कर बहुत सारे मंत्रों से उसे कंट्रोल कर लेते हैं और उसके अंदर से डेमन को बाहर निकालते हैं। फिर बाद में रोज का एग्जोसिज्म का वीडियो देखकर उन्हें पता चलता है कि रोज अब ठीक हो चुकी है और अब कोई भी डेमन उसके अंदर नहीं है। लेकिन फिर भी बेन और डेविड उनकी सक्सेसफुल एग्जोसिज्म की बात चर्च से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कुछ भी हो बिना चर्च की परमिशन से एग्जोसिज्म करना एक क्राइम है। अब कुछ देर के बाद इजाबेला को रोम के एक बहुत बड़े प्रीस्ट का कॉल आता है, जिनसे इजाबेला से उसकी माँ को उसके साथ में ले जाने के लिए परमिशन मांगना थी। लेकिन प्रीस्ट इजाबेला को कॉल करके इस बात के लिए मना कर देता है। अब प्रीस्ट के मुताबिक अगर मारिया की जगह बदली गई तो मारिया के साथ में कई लोगों की जान भी खतरे में आ सकती है। तो इसलिए इजाबेला डेविड और बेन से हेल्प मांगती है कि वो दोनों पता लगाए कि उसकी माँ सच में पजेस्ड है या फिर वो मेंटली अनस्टेबल है। डेविड ऐसा नहीं करना चाहता था क्योंकि मारिया का केस बहुत ही बड़ा था और उसकी असलियत कोर्ट और चर्च वाले ही छुपा रहे थे। ऊपर से मारिया एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में थी। अगर वे लोग उसके ऊपर एग्जॉर्सिज्म करते हैं तो उनकी बात सभी को पता चल जाती और वे लोग अरेस्ट हो सकते थे। लेकिन बेन डेविड को समझाता है कि उनका काम यही है कि वे ऐसे लोगों की मदद करें जिनकी चर्च ने कोई हेल्प नहीं की है। अब दिन आता है दिसंबर 7, 2009 का। डेविड, बेन और इजाबेला ने डॉक्टर एंटन से परमिशन ले ली थी हॉस्पिटल में एग्जॉर्सिज्म करने के लिए। डेविड यहाँ पर डरा हुआ था क्योंकि चर्च में इस बारे में पता लगने के बाद उसके फादर की जॉब भी जा सकती है। जिसके बाद एक रूम में वो हर तरफ कैमरा लगा देते हैं। डॉक्टर एंटन उन्हें सिर्फ दो घंटे का टाइम देते हैं ये सब एग्जॉर्सिज्म परफॉर्म करने के लिए। फिर कुछ देर के बाद में मारिया को एक बेड पर बैठा दिया जाता है और उसे नॉर्मल करने के लिए उसे कुछ मेडिसिन भी दी जाती है। फिर बेन एग्जॉर्सिज्म शुरू करता है। पहले तो मारिया नॉर्मल दिख रही थी तो उन्हें ऐसा लगता है कि मारिया किसी डेमन के पोजीशन में नहीं है, लेकिन धीरे धीरे मारिया के अंदर का डेमन उसके ऊपर हावी होने लगता है और उसका ब्लड प्रेशर भी धीरे धीरे बढ़ने लगता है। तब डेविड और बेन फिर से मारिया के ऊपर एग्जॉर्सिज्म करते हैं और स्पेल और होली वाटर से मारिया के अंदर का डेमन तड़प रहा था और वो बेन और डेविड के ऊपर हमला भी करता है। यहाँ पर डेमन बेन को कमजोर करने के लिए उसकी लाइफ के कुछ सीक्रेट उसे बताने लगता है, जिससे कि बेन शॉक्ड में था। फिर इजाबेला बेन को समझाती है और उसी समय मारिया रस्सियों से आज़ाद हो जाती है। वे लोग उसे कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे थे और डेमन उनको खुद से दूर फेंक रहा था। एक बार के लिए डेमन वही गाना गाकर इजाबेला को अपने पास में बुलाता है जो सॉन्ग मारिया उसके लिए बचपन में गाया करती थी। इजाबेला मारिया के पास में जा रही थी, लेकिन सही टाइम पर माइकल उसे ऐसा करने से रोकता है। फिर किसी तरह बेन और डेविड फिर से अपना एग्जॉर्सिज्म शुरू करते हैं। डॉक्टर और बाकी के लोग उन्हें डोर खोलने के लिए बार बार कह रहे थे। फिर उसी समय इजाबेला मारिया के पास में जाकर उसे मॉम कहती है और तब डेमन इजाबेला को सजा देने की बात कहता है। फिर कुछ ही समय में मारिया नॉर्मल हो जाती है और उनको ऐसा लगता है कि डेमन मारिया के अंदर से जा चुका है। तब तक डॉक्टर भी रूम के अंदर आ चुके थे।
फिर रात के समय वे लोग मारिया के एग्जोर्सिज्म का वीडियो देखने लगते हैं और अब उनके पास में सबूत था कि मारिया पोजीशन में है, न कि वो मेंटली अनस्टेबल है। मारिया को उसके किए गए मर्डर और उसे वापस से america जाने के लिए बड़े बड़े फादर और प्रीस्ट और कोर्ट अब उनकी हेल्प कर सकते हैं। फिर रात को जब बेन मारिया के ऑडियो को सुन रहा था तो उसे पता चलता है कि मारिया के अंदर एक नहीं बल्कि चार चार डेमन कैद है। डेविड को चर्च के प्रीस्ट ने कॉल किया था उनकी हेल्प करने के लिए और वो नहीं चाहते थे कि डेविड और बेन किसी प्रॉब्लम में फंसे। यहाँ पर हम देखते हैं कि डेविड की हालत कुछ ठीक नहीं थी और उसकी नाक से भी ब्लड निकल रहा था, लेकिन वो सभी इससे बहुत ही ज़्यादा नॉर्मली लेते हैं। धीरे धीरे इजाबेला का बिहेवियर भी बदल रहा था और इजाबेला ये सब बंद करना चाहती थी। वो नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से डेविड और बेन को कोई प्रॉब्लम हो। यहाँ पर हम डेविड के बदले बिहेवियर को देख पाते हैं, जो कि अब अंधेरे में रहना ज़्यादा पसंद करने लगा था। फिर उसी दिन डेविड चर्च के किसी न्यूबॉर्न बेबी का बैप्टिज्म करने के लिए जाता है। माइकल इन सभी चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहा था। वो सब कुछ सही जा रहा था, लेकिन अचानक डेविड किसी डेमन के पोजीशन में आ जाता है और उस बेबी को पानी में डुबाकर मारने की कोशिश करता है। किसी तरह बाकी के लोग उस बेबी को बचा लेते हैं और इस इंसिडेंट्स के बाद डेविड और भी ज़्यादा परेशान हो गया था। फिर घर आने के बाद में माइकल, बेन और इजाबेला को ये सारी बातें बताता है। अचानक उनके घर की लाइट चली जाती है और उन्हें डेविड के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। डेविड के पास जाकर वे लोग देखते हैं कि डेविड किसी डेमन के पोजीशन में है और खुद को हार्म करने लगा था। डेविड यहाँ पर उनसे दूर भी भाग रहा था, लेकिन वो सभी उसे ढूंढ लेते हैं। लेकिन तब तक डेविड ने अपने हाथों में एक गन को उठा लिया था। यहाँ पर डेविड बेन के सामने रोते हुए कहता है कि वो उस डेमन से नहीं लड़ पाएगा, तो इसीलिए डेविड खुद को गोली मारकर अपनी जान ले लेता है। डेविड के मरते ही वो डीमन इजाबेला के अंदर आ जाता है, जिससे कि इजाबेला अब अजीब बिहेव करने लगी थी। फिर बेन और माइकल इजाबेला को हॉस्पिटल ले जाने लगते हैं और बेन की बातों से हमें पता चलता है कि मारिया के अंदर जो चार डेमन थे उनमें से एक ने पहले ही डेविड को पजेस कर लिया था और फिर डेविड के मरते ही वो डेमन अब इजाबेला के अंदर आ चुका है। लेकिन हॉस्पिटल जाने के बाद में इजाबेला डॉक्टर को एकदम नॉर्मल दिख रही थी। इधर बेन ने इजाबेला के बारे में फादर ग्रिल से बात कर ली थी ताकि वे एक एग्जोर्सिज्म करके इजाबेला को बचा सकें। तभी उनको पता चलता है कि इजाबेला ने हॉस्पिटल की एक नर्स को मार डाला है और अब उसे कोई भी कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, जिससे कि अब इजाबेला के अंदर का डेमन और उसकी पावर बढ़ती जा रही थी। किसी तरह एक डॉक्टर इजाबेला को बेहोश करने की दवाई दे देता है और मौका देखकर माइकल और बेन इजाबेला को चर्च की तरफ ले जाने के लिए निकल जाते हैं। फिर कार में बेन इजाबेला को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इजाबेला के अंदर का डेमन बेन के सीक्रेट रिवील करता है और वो उसे कमजोर करता है। इजाबेला फिर ड्राइविंग सीट पर बैठकर माइकल पर हमला कर देती है, लेकिन बेन मंत्र पढ़कर इजाबेला को संभाल लेता है। लेकिन अब माइकल के बिहेवियर में चेंजेस आने लगे थे और डेमन माइकल को कंट्रोल कर रहा था, तो इसलिए माइकल डेमन के पोजीशन में आकर कार का एक्सीडेंट करवा देता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि एक्सीडेंट से बेन और माइकल की डेथ हो चुकी है और इजाबेला वहाँ से गायब थी। इजाबेला कहाँ पर गई थी और उसके साथ में क्या हुआ था ये आज तक किसी को भी नहीं पता है।
और ना ही इसाबेला ये पता लगा पाई कि मारिया डेमन के पोजीशन में कैसे आई और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, thedevilinside एक ऐसी मूवी है जिसमें हमने देखा कि मारिया अपने एग्जॉर्सिज्म के दौरान दो प्रीस्ट और एक नन को मार डालती है, लेकिन चर्च इस बात को छुपाता है और मारिया को एक मर्डरर बताकर उसे रोम के एक मेंटल असाइलम में भेज दिया जाता है, ये कहकर कि वो पजेस नहीं है बल्कि वो मेंटली अनस्टेबल है। फिर जब मारिया की बेटी बड़ी होती है तो वो अपनी माँ की इस कहानी के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाने की कोशिश करती है ताकि उसे भी पता चल जाए कि आखिरकार सच क्या है। लेकिन जब वो इस कहानी के तह तक जाती है तब तक बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि मारिया के साथ साथ इजाबेला, डेविड, बेन और माइकल ये सभी डेमन से पजेस हो गए थे और कभी पता नहीं लगा पाए कि आखिरकार मारिया को हुआ क्या था। तो दोस्तों, ये था thedevilinside movie का एक्सप्लेनेशन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, comment और शेयर जरूर करें और जल्द ही मैं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ। तो अब मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।